तो इस चैप्टर की स्टार्टिंग होती है और हमें दिखाया जाता है कि मैनेजर वैंग लिन से कहते हैं घबराते हुए कि मिस्टर लिन, इस बारे में क्या कहा जाए, लेकिन हम इस बारे में थोड़ा केयरलेस हो गए थे और मैं आपसे बताना तो भूल ही गया था। वैसे यह अमाउंट ज़्यादा था, इसी वजह से हमें इसे लेने में थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि अमाउंट काफ़ी ज़्यादा है, ऑलमोस्ट थ्री मिलियन के आसपास। जिसके बाद लिन मैनेजर वैंग से कहता है कि तुमने मुझे इस बारे में पहले तो नहीं बताया था और वैसे भी जब मैंने इस चीज़ को हैंडल किया अपने हाथों में, तब भी तुम इस बारे में मुझे बता तो सकते थे, लेकिन अब इससे क्या फ़र्क पड़ता है। जल्दी से उस लिस्ट को बाहर निकालो और मुझे दिखाओ कि आखिर ये सब कहाँ से शुरू हुआ। जिसके बाद ली जिंग बैंग लिस्ट को ढूँढने लगते हैं और ढूंढते हुए लिन से कहते हैं कि वैसे मिस्टर लिन, हमें इस बारे में बात कर कर देखना नहीं चाहिए क्योंकि इस बारे में बात करना बेकार है। वैसे भी ऐसे लोग जिसे हम अफोर्ड नहीं कर सकते, हम उनसे मदद कैसे मांगेंगे, ये तो हमारी मदद करने से पहले ही मना कर देंगे। जिसके बाद लिन उस लिस्ट को देखता है तो देखकर हैरान होता है और कहता है कि हान, आखिरकार ये बेवकूफ़ अभी भी यह हमारे ऊपर पैसे का हकदार है, ये तो काफ़ी ज़्यादा बुरा है। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि लिन हान के पास फ़ोन कॉल करने लगता है और यह देखकर मैनेजर वैंग काफ़ी ज़्यादा घबरा जाते हैं और लिन से कहते हैं कि मिस्टर लिन, शायद आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। वैसे भी क्विंग फैमिली कोई नॉर्मल फैमिली नहीं है जिसके साथ हम इस तरीके से खिलवाड़ कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मिस्टर क्विंग हान आज रात को कुछ लड़कियों को लेकर यहाँ पर आए थे और वो अभी भी हमारे एक रूम के अंदर हैं उनके साथ। और इसके अलावा मुझे लगता है कि आपको इस तरीके से वहाँ फ़ोन कॉल नहीं करनी चाहिए क्योंकि इस तरीके से ये काफ़ी बड़ा पंगा फंस सकता है। और वैसे भी वो जब यहाँ पर आए थे उनके साथ तो उन्होंने जो रूम बुक किया था उसके पैसे को भी सिर्फ खाते के अंदर रजिस्टर कराया है और अभी तक उनका अमाउंट इसी तरीके से बढ़ रहा है। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि हान जैसे फ़ोन कॉल उठाता है वह लिन से कहता है कि आखिरकार इतनी सुबह सुबह कौन है और तुम तुमने यहाँ पर फ़ोन क्यों किया है। तो लिन कहता है कि तुमने मुझे पहचाना नहीं, मैं लिन हूँ और वैसे भी मुझे लगता है कि तुम्हारे लिए इस वक्त मेरे पास एक बैड न्यूज़ है। वैसे क्या तुम्हें याद नहीं है कि तुम्हें अभी पेंसुलम होटल को एक लाख अट्ठारह हज़ार यांग देने हैं, तो क्या तुम उसे देने के लिए यहाँ पर आ रहे हो या नहीं। जिसके बाद हान कहता है कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और वैसे भी मैं तो अभी पेंसुलम होटल के अंदर ही हूँ और अभी मैं यहाँ के ओनर के ऑफिस के अंदर आ रहा हूँ। जिसके बाद लिन गुस्से में हान से कहता है कि वैसे क्या तुम मुझे बता सकते हो कि किसने तुमसे कहा कि यह होटल मेरा नहीं है और पहले पहले तुम सारी पेमेंट को क्लियर करो, उसके बाद मैं तुम्हें फ्री की ऐश करने दूंगा। जिसके बाद हमें हान को दिखाया जाता है जो काफ़ी खुश दिख रहा होता है क्योंकि वह जिस कंडीशन में है इसके बारे में शायद एक्सप्लेन करना इतना ज़रूरी भी नहीं। हान लिन से कहता है फ़ोन पर कि वैसे अगर ये सच है कि तुम होटल के अंदर ही हो तो तुम वहीं पर रुको, मैं नीचे आकर तुम्हें अभी ढूंढता हूँ। तो लिन कहता है कि तुम्हें ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं है, वैसे भी तुम मैनेजर वैंग के ऑफिस के अंदर आ जाओ तो मैं तुम्हें वहाँ पर मिल जाऊँगा। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है लिन को जो फ़ोन कट होने के बाद कुछ और फाइल्स को मैनेजर वैंग के साथ चेक कर रहा होता है। तभी एक पर्सन लिन के पास आकर कहता है कि मैनेजर वैंग, वैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कोई पर्सन जिसका नाम डोंगली है, वह इस वक्त यहाँ आकर मिस्टर लिन से मिलना चाहता है। यह सुनकर लिन काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है। जिसके बाद लिन उस फ़ाइल को बंद करते हुए उस पर्सन से कहता है कि ठीक है, तुम उसे जल्दी से अंदर भेज दो, वैसे मैं भी उससे मिलना चाहता हूँ। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि वहाँ ऑफ़िस का डोर ओपन होता है और उसके अंदर से और उस वक्त उसके सारे साथी जो वहाँ पर थे, वह उसके साथ ही आए होते हैं। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि मैनेजर वैंग यह देखकर थोड़ा सा घबरा जाते हैं और लिन से देखकर अपने सर को नीचे कर लेता है और थोड़ा गुस्से में दिख रहा होता है। जिसके बाद मैनेजर वैंग घबराते हुए वहाँ पर खड़े उस पर्सन से कहते हैं कि तुम जल्दी से नीचे जाओ और सिक्योरिटी हेड से कहो कि वो जितने सारे ऑफिसर्स हैं उन्हें असेंबली में इसके बाहर खड़ा कर दें और इसे चारों ओर से घेर लें। वैसे भी वो सब वहाँ खड़े होकर बस इस चीज़ का इंतज़ार करें कि मैं उन्हें कब ऑर्डर दूँगा आगे बढ़ने के लिए। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि डोंगली एक बॉक्स को लिन के सामने टेबल पर फेंक कर लिन को देता है। जिसके बाद डोंगली लिन से कहता है काफ़ी एटीट्यूड में कि वैसे मिस्टर लिन मेरे यहाँ पर आने के लिए यह एक छोटा सा टोकन मेरी प्रशंसा के तौर पर। और वैसे भी हम तो फ्यूचर में एक बहुत बड़े ग्रेट काम के लिए यह सब कर रहे थे और तुम तुम इस तरीके से हमें रोक रहे हो। और वैसे भी तुम्हें रोकना ही है तो थोड़ा स्माइल कर कर मुझसे इस बारे में थोड़ा डिस्कस तो करो। और वैसे मुझे लगता है कि तुम्हें मेरी मदद की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि इससे हम दोनों का ही बहुत अच्छा फ़ायदा होने वाला है। जिसके बाद लिन डोंगली से गुस्से में कहता है कि आखिरकार तुम ये बकवास कैसी कर रहे हो और मैंने तो तुमसे कभी नहीं कहा था कि मैं फ्यूचर में तुम्हारे साथ कभी वर्क करने वाला हूँ, तो तुम इस तरीके से यहाँ पर क्यों आए हो। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि डोंगली अपनी जेब से एक सिगरेट का बॉक्स निकालता है और उसमें से एक सिगरेट निकालते हुए लिन से कहता है कि वैसे मिस्टर लिन, मुझे लगता है कि मैं यहाँ पर एक नॉर्मल पर्सन बन के आया हूँ और यह इतना भी ज़्यादा पर्सनली नहीं है मेरे लिए, लेकिन आपने अभी तक मेरा रियल फेस तो देखा ही नहीं। वैसे आज मैं यहाँ पर अपनी बात को रखने के लिए आया हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि अगर हम एक साथ हो जाएँ तो फ्यूचर में काफ़ी अच्छा रहेगा हमारे लिए, लेकिन आप अगर इस चीज़ को टालने की कोशिश करेंगे तो मुझे यकीन है कि आपको फ्यूचर में अपने बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा लॉस होने वाला है इससे, और मुझे लगता है कि शायद आपका बिजनेस पूरी तरीके से बर्बाद भी हो सकता है इससे। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि वह पर्सन सिगरेट को अपने लाइटर की मदद से जलाने लगता है और फिर सिगरेट पीते हुए एक स्माइल के साथ लिन से कहता है कि एनीवे मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरी लाइफ कितनी ज़्यादा बेकार है, लेकिन शायद हमें इस बारे में थोड़ा सोचना चाहिए कि इस टाइम अगर आपने गलत फैसला लिया तो कौन कितना ज़्यादा इस वक्त खोने वाला है। जिसके बाद वह पर्सन अपने हाथों से सिगरेट की डस्ट को स्टोर करने वाला कप बाहर निकालता है और उसे जैसे ही टेबल पर रखता है, जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि डोंगली ने बस सिगरेट डस्ट वाले कप को टेबल पर रखा ही था, लेकिन काफ़ी गुस्से में उसके सर को पकड़कर उस डस्ट वाले कप से लड़ा देता है और गुस्से में कहता है कि आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे इस तरीके से धमकी देने की, और तुम्हें क्या लगता है कि मैं कोई बेवकूफ़ हूँ जो इसे समझ नहीं पाऊँगा। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि इस चीज़ को देखकर उसके पीछे खड़े हुए सारे लोग लिन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और वह लिन को गालियाँ देते हुए लिन को दौड़ कर मारने के लिए बढ़ने लगते हैं। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जो पर्सन लिन को गालियाँ देते हुए आ रहा होता है लिन को मारने के लिए, लिन उसके पेट में काफ़ी तगड़ी किक मारता है, जिससे उसके मुँह से ब्लड निकलने लगता है और वह उड़ते हुए सीधा जाकर दीवार से टकराता है और ज़मीन पर गिरता है। उसकी इस कंडीशन को देखकर वह दोनों डर जाते हैं और कहने लगते हैं कि यह पर्सन ये तो नॉर्मल नहीं है, लगता है इसे भी कुछ फाइटिंग स्टाइल्स तो आते ही हैं, लेकिन इसके साथ अगर दो फाइट करेंगे तो शायद इसके लिए सिंपल नहीं रहने वाला। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि डोंगली यह सब देखकर गुस्से में लिन से कहने लगता है कि तुम पागल कहीं के, अगर तुम इतने ज़्यादा ही पावरफुल हो तो तुम्हें अपनी पावर को सही जगह दिखाना चाहिए। आखिर तुम इस तरीके से पावर को दिखा रहे हो, हमें तो पता भी नहीं था कि तुम अटैक करने वाले हो, लेकिन अब तुम बचने वाले नहीं। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि लिन डोंगली के करीब चला आता है और डोंगली यह देखकर घबराने लगता है। तो लिन उससे कहता है अपना सर ठीक करते हुए कि मुझे पता है कि तुम लोग आखिरकार कितने ज़्यादा बुरे हो सकते हो और इसे कितना ज़्यादा बदतर कर सकते थे मेरे लिए, लेकिन शायद तुम्हें ये बात पता नहीं थी। तो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि तुम अकेले ही ऐसे नहीं हो और वैसे भी तुम्हें लगता था कि वैंग जियांग टर्मिनल और इसके अलावा मून बीच बस यही मेरे अंडर आते हैं और तुम इस चीज़ पर पूरी तरीके से गलत हो चुके हो। दरअसल तुम जिस होटल के अंदर खड़े हो वह होटल भी मेरा है और यहाँ के सारे सिक्योरिटी गार्ड इस वक्त बस मेरे साइड हैं, तो तुम्हारा यहाँ से बच कर जाना तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। जिसके बाद डोंगली लिन से कहता है कि आखिरकार तुम क्या कह रहे हो, पेंसुलम होटल तुम्हारा है, आखिर ये क्या बकवास है। जिसके बाद वो दौड़ते हुए खिड़की की विंडो के पास जाकर देखता है तो वहाँ उसे काफ़ी सारे गार्ड्स खड़े हुए दिखाई देते हैं, जिसे देखकर वो और भी ज़्यादा हैरान हो जाता है। जिसके बाद लिन डोंगली के पास आने लगता है और डोंगली यह देखकर घबराने लगता है और लिन कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे रिलेशन अंडरवर्ल्ड से हैं, लेकिन यहाँ पर तुम खुद को देख ही सकते हो कि इस वक्त मैं तुमसे बेहतर हूँ। और इसके अलावा तुम इस सिचुएशन को देख ही पा रहे होगे कि अगर मैं इस जगह पर हूँ और ये जगह मेरी है तो तुम चाहे कितने भी पैसे पे कर लो, लेकिन अगर मैं एक ऑर्डर करूँगा तो तुम जानते ही हो कि तुम्हारे साथ इस वक्त क्या कुछ नहीं हो सकता। तभी हमें दिखाया जाता है कि लिन की और उसकी बात ही हो रही होती है, तभी वहाँ पर क्विंग हान भी आ जाता है। जिसके बाद हान वहाँ पर क्वैंग को देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और क्वैंग से पूछता है कि आखिरकार तुम यहाँ पर कर क्या रहे हो। जिसके बाद वह पर्सन हान से कहता है कि आपको क्या लगता है कि मैं यहाँ पर किस लिए आया हूँगा। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि डोंगली दौड़ते हुए हान को देखकर उसके पास आ जाता है और हान से कहता है हंसते हुए कि मिस्टर क्विंग हान, वैसे आपको यहाँ पर देखकर खुशी हुई, लेकिन यहाँ पर जो ये पर्सन है, इस पर्सन के बीच मेरा एक छोटा सा विवाद हो गया है। इसका नाम मिस्टर लिन है और मुझे इससे बस बिजनेस के बारे में कुछ बात करनी थी, लेकिन ये हाथ पाँव पे उतर आया है। वैसे क्या आप इसमें मेरी मदद कर सकते हैं? जिसके बाद हान लिन के पास जाता है और लिन से कहता है कि बोल भाई, क्या ये दोनों मूर्ख क्या तेरे से बिजनेस करने के लायक भी हैं? मुझे तो लगता है कि ये तेरे से बातें करने के भी लायक नहीं है, तो तू इन्हें अभी तक झेल क्यों रहा था? जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि वह दोनों अपनी अखंड बेइज्जती क्विंगहान के मुँह से सुनकर काफ़ी ज़्यादा ही हैरान होते हैं और सोचने लगते हैं कि हमारी सिचुएशन तो इतनी ज़्यादा ख़राब है, लेकिन उसकी बेहतर होने के बावजूद भी हम यहाँ पर पूरी तरीके से नकारा कैसे हैं। जिसके बाद इस चैप्टर का एंड यहीं पर होता है।